Hi, welcome back to my channel. तो दोस्तों, आज मैं ऐसा फेस पैक आप लोगों के लिए लेके आई हूँ जिसको लगाते ही आप 10 साल छोटी दिखने लगोगी। male female दोनों लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इतना अच्छा फेस पैक है ना। multani mitti आप तो लगाते हो ना, सबने multani mitti लगाई है। जब हमारे पिंपल आने शुरू होते हैं ना तो सबसे पहले हमें multani mitti याद आती है। तो बस ये multani mitti का फेस पैक है, लेकिन इसमें दो ऐसी जादुई चीज़ें मैंने मिलाई है ना जो आपका फेशियल ब्लीच ये सारा काम करेगी। आपको बस इसको 10 मिनट रखना अपने चेहरे पे, फिर देखिएगा जो ग्लो आता है ना आपके चेहरे पे, झाइयों की प्रॉब्लम, झुर्रियों की प्रॉब्लम, दाग धब्बों की प्रॉब्लम, सांवले स्किन की प्रॉब्लम, मैं क्या क्या बताऊं जो ये ख़त्म ना करे। आप इसको लगाओगे ना तो जो आपके साथ लोग रहते हैं ना उनको भी यकीन नहीं होगा कि आपके चेहरे में ऐसा क्या होता जा रहा है, आप ऐसे कैसे चमकते जा रहे हो। तो दोस्तों जब तक मैं इसको लगा रही हूँ आप देख लीजिए बनाना कैसे है। तो चलिए दोस्तों मैं बताती हूँ बनाना कैसे है। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर video अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और video को शेयर करिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि remedy कैसी है। यहाँ मैंने लिया multani mitti, मेरे पास multani mitti का पाउडर है। अगर आपके पास वो खड़ा वाला जो होती है वो होगी तो आप वो भी ले सकते हो। और यहाँ मैंने लिया है गुलाब जल। गुलाब जल आपके पास जो भी कंपनी का है, जिस भी ब्रांड का है, आप ले सकते हो। तो इसमें सबसे पहले मैंने लिया है लगभग एक चम्मच multani mitti। अब मैं इसमें डाल रही हूँ गुलाब जल। चेहरे की जो रंगत चेंज करता है ना ये। अब इसमें हम डालेंगे नींबू का जूस। हमें दो नींबू, एक नींबू चाहिए पूरा पूरा। तो सबसे पहले हम आधा नींबू ले लेंगे और आपको ध्यान में रखना है जो इसका बीज होता है ना उसको निकाल दीजिए। इसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे और अगर हमें लगे कि हमें और लेमन जूस की ज़रूरत है तभी हम इसमें नींबू और ऐड करेंगे। तो देखिए अभी हमें और लेमन जूस की ज़रूरत है। ये देखिए हमारा तैयार हो गया है। ये remedy बनाने के बाद आपको दो मिनट के लिए ऐसे रेस्ट होने के लिए रख देना है। उसके बाद अपने चेहरे पे अप्लाई करना है, क्योंकि multani mitti और गुलाब जल और जो ये लेमन जूस है ये आपस में मिक्स हो जाएं और भी अच्छा निखार दें हमारे चेहरे पे। एकदम दुल्हन का उपटन जैसा होता है ना वैसा निखार देगा। आपको यकीन नहीं आएगा आपके चेहरे पे ऐसा निखार आएगा। दोस्तों वीक में आपको दो बार लगाना है। सारे स्किन वाले लगा सकते हैं, कोई स्किन प्रॉब्लम है तो इसको छोड़ दीजिएगा। तो चलिए अब लगाते हैं। ये देखिए ये पूरा लग चुका है। आपको मोटी परत नहीं लगानी है, आपको पतली सी परत लगानी है। आपकी अगर ऑयली स्किन है तो आपको 10 मिनट रखना है, ड्राई स्किन है तो 6 से 7 मिनट रखना है। तो अब सूख जाता है तो मैं आपसे मिलती हूँ। तो देखिए दोस्तों ये 6 से 7 मिनट में सूख गया है। मैंने पतली परत लगाई थी। अब आपको इसको निकालना कैसे है, आपको थोड़ा सा अपने हाथ में पानी लेना है और उससे आपको करनी है मसाज इस तरह से। अगर आप चाहो तो गुलाब जल से भी कर सकते हो। और धीरे धीरे आपको इसको निकालना है, एकदम जल्दी जल्दी या से नहीं निकालना है, काफ़ी आराम से आपको निकालना है, पानी लेते जाना है, आपको इस तरह निकालते जाना है। और जब ये हल्का हल्का निकल जाए, मतलब आपकी स्किन दिखने लगे, तो आपको जाके पानी से वॉश कर लेना है। नॉर्मल वाटर से या ठंडे वाटर से आपको जो भी पसंद है आप उससे कर लेना है। इसको लगाने निकालने के बाद आपको कोई भी साबुन या फेस वॉश यूज नहीं करना है दो से तीन घंटे तक। अगर आपकी काफ़ी सेंसिटिव स्किन है ना, तो आप इसको लगभग छः मिनट या पाँच मिनट ही रखिए, इससे ज़्यादा नहीं रखिए। तो ये देखिए मेरा चेहरा कितना ग्लो कर रहा है। मैं इसको क्लीन करके आती हूँ।
तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपने इसको बनाना और लगाना अच्छे से देख लिया होगा। अब मैं आपसे ये बताऊंगी कि इसको किसको नहीं लगाना है। अगर आपको कोई स्किन प्रॉब्लम है तो प्लीज़ इसको ट्राई ना करना। और अगर आप पहली बार ऐसा कुछ ट्राई करने जा रहे हो ना, तो एक पैच टेस्ट ज़रूर करके देख लिया करो। उसके बाद हटाने के दो मिनट तीन मिनट बाद रुका करो। अगर ईचिंग, खुजली ऐसा कुछ हो रहा हो ना, तो बिल्कुल ट्राई ना करना। आपके सेंसिटिव स्किन है ना, तो कोई भी चीज़ यूज करने से पहले एक पैच टेस्ट जरूर किया करो। आप लोग पूछेंगे क्या इसे टीनेजर यूज कर सकती हैं, तो जी हाँ दोस्तों, आप अगर फिफ्टीन प्लस हो तो इसको यूज कर सकते हो। male female दोनों यूज कर सकते हैं। Week में आपको इसको तीन बार शुरू शुरू में यूज करना है और जैसे ही आपको लगे कि हाँ आपकी स्किन प्रॉब्लम ख़त्म हो रही है, आप इसको Week में दो बार करना, फिर एक बार करना। लेकिन जब आपकी स्किन प्रॉब्लम पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी, फिर भी आप इसको Week में, महीने में दो से तीन बार, Week में नहीं लगा सकते तो महीने में दो से तीन बार ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। आप ट्राई करके देखना, आपके चेहरे का जो भी आपको लगता है यार ये चीज़ मैं कैसे सही करूं, वो सारी प्रॉब्लम ये remedy ख़त्म करेगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और फ्रेंड और फैमिली में शेयर ज़रूर करिएगा। बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।